Hello everyone, welcome to Sarvodaya Gurukul. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं शिक्षण योजना कक्षा सात विषय हिंदी का। सबसे पहले आपको क्या चीज़ें लिखनी होती है आपको मालूम होगा, दिनांक, कक्षा कक्षा सात है, विषय हिंदी और समय चालीस मिनट। इस प्रकार से आप कॉलम बना लीजिएगा। फिर अगली हेडिंग, पहली हेडिंग आपकी पड़ेगी लर्निंग आउटकम या सीखने के प्रतिफल। इसमें लिखेंगे बच्चे राजा, वनरक्षक, कर्तव्य पालन, ईमानदारी आदि के बारे में जान रहे हैं और बात कर रहे हैं। प्रकरण क्या है? कर्तव्य पालन। सीखने सिखाने की सामग्री, राजा वनरक्षक वनरक्षक से वार्तालाप दर्शाता हुआ चार्ट, पेड़, जंगल, मॉडल चित्र, डस्टर, चौक आदि। यानी कि यहाँ पे आपको टीएलएम बना लेना है। टीएलएम कैसा रहेगा? राजा वन रक्षक से वार्तालाप दर्शाता हुआ एक चार्ट होना चाहिए, उसको बना करके ये सब चीज़ें बच्चों को सीखने या सिखाने में मदद करेगा। उसके बाद आपकी हेडिंग पड़ेगी सीखने सिखाने की प्रक्रियाएँ या गतिविधियाँ। इसमें आपका कॉलम बनेगा चार, पहला छोटा कॉलम, फिर थोड़ा सबसे बड़ा, फिर छोटा, फिर उसके बाद थोड़ा सा मीडियम में। क्रम संख्या आपका फर्स्ट हो जाएगा या का हो जाएगा। इसमें लिखेंगे शिक्षण के जो हमारा चरण होगा उसमें लिखेंगे शिक्षण के प्रारंभ में। समय हमारा इसमें पाँच मिनट का होना चाहिए। आकलन का तरीका क्या है? चर्चा व प्रश्नोत्तरी विधि द्वारा। इसमें लिखेंगे शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षक कक्षा में बच्चों को सहज करते हुए प्रकरण से संबंधित पूर्व ज्ञान के लिए बच्चों से कुछ प्रश्न करेंगे, जैसे कि जहाँ एक से अधिक पेड़ होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो बच्चे उत्तर देंगे जंगल या वन। उसके बाद दूसरा प्रश्न होगा, वनों की रक्षा करने वालों को क्या कहा जाता है? तो बच्चे बताएंगे वन रक्षक। वन रक्षक द्वारा अपने कार्य को ईमानदारी ईमानदारी पूर्वक करना क्या कहलाता है? ये कहलाता है कर्तव्य पालन। उसके बाद कर्तव्य पालन से आप क्या, आपको क्या शिक्षा मिलती है? तो ये प्रश्न बच्चों के लिए समस्यात्मक हो जाता है। अब इसी चीज़ पे हमको जो टीचर होते हैं उनको अपना शिक्षण कार्य प्रारंभ करना होता है, जो शिक्षण के दौरान आपके प्रश्न बनते हैं। तो इसमें अगली हेडिंग पड़ जाएगी, अगला चरण हमारा हो जाएगा शिक्षण के दौरान। क्रम संख्या हमारा अगला चेंज हो जाएगा। उसके बाद ये हमारा होना चाहिए बीस से पच्चीस मिनट का, और ये होना चाहिए समूह कार्य एवं चर्चा द्वारा। इसमें लिखेंगे शिक्षण के दौरान शिक्षक बच्चों के मध्य कर्तव्य पालन, ईमानदारी, राजा और वन रक्षक से बातचीत, जंगल आदि के चित्रों से परिचित कराएगा तथा अपने कार्यों को कैसे ईमानदारी पूर्वक किया जाता है बताएगा।
तदुपरांत प्रश्नोत्तरी द्वारा उसके ज्ञान की ज्ञान की समझ को स्पष्ट करेगा। पहला प्रश्न बनेगा यहाँ से, राजा द्वारा ली गई परीक्षा में वन रक्षक किस प्रकार खरा उतरता है? दूसरा प्रश्न है, वन रक्षक द्वारा परिचय पूछे जाने, पूछने पर राजा क्या उत्तर देता है? तीसरा प्रश्न बनेगा, वन रक्षक को राजा पर क्या संदेह होता है? चौथा प्रश्न होगा, वन रक्षक की ईमानदारी का क्या फल मिलता है? ये सब प्रश्न आपके शिक्षक, शिक्षण के दौरान हो जाएँगे। उसके बाद है आपकी अगली हेडिंग पड़ जाएगी शिक्षण के बाद। ये आपका दस मिनट होना चाहिए और ये क्रम संख्या नंबर अगला हो जाएगा थर्ड। और इसका जो हमारा आकलन के तरीके में होगा, आकलन के तरीके में लिखेंगे छोटे छोटे समूह में चर्चा एवं समूह कार्य। शिक्षण के बाद में लिखेंगे शिक्षक बच्चों के ज्ञान को पुष्ट करने के लिए बच्चों को छोटे छोटे समूह में बैठाकर उनको जंगल, पशु पक्षी, राजा का चित्र बनाने के लिए कक्षा कार्य देगा और सभी बच्चे करेंगे। उसके बाद आपकी हेडिंग अगली पड़ी जाएगी। गृह कार्य गृह कार्य में क्या देंगे? बच्चे गृह कार्य में अपनी कॉपी पर निम्नलिखित प्रश्न प्रश्नोत्तर एवं शब्द अर्थ लिखकर लाएँगे। तो यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, इसके अर्थ लिखने हैं, जैसे फ़र्ज़, दिखाई, रिश्वत, यकीन और तिरस्कार, इनके अर्थ आपको लिखने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे कुछ प्रश्न भी दिए गए हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। पहला प्रश्न है, राजा वन रक्षक को कितने रुपए का पुरस्कार देता है? दूसरा प्रश्न है, पुंडरीक किसका वन रक्षक है? तीसरा है, राजा ने वन रक्षक को राजरत्न क्यों कहा? उसके बाद आपकी लास्ट हेडिंग पड़ती है आगामी शिक्षण योजना। तो आगे आगामी शिक्षण योजना में क्या चीज़ें लिखनी होती है? लिखेंगे शिक्षण के समय एवं अवलोकन के आधार पर शिक्षक बच्चों की शैक्षणिक संप्राप्ति का निर्धारण कर आगामी शिक्षण योजना का निर्माण करेगा। गतिविधियों, समूह कार्य द्वारा बच्चों को अवसर प्रदान कर उनके अधिगम स्तर की प्राप्ति की जाएगी। इस प्रकार से आपका शिक्षण योजना कर्तव्य पालन का जो था कंप्लीट होता है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।